अब फ्रेंस हम यह देखते हैं दी एफ प्लस माइनस जी हो तो उस कंडिस्टन हम किस तरह से निकालेंगे एफ डैस जी प्लस माइनस जी डैस सी तो पहले इसको प्रूब करते हैं है फंक्सन एफ और जी एड़ेफ्रेंसेबल है टी ब्लांग्स टूए बीसो यूंक हमारे पास दो डेफिनेशन ने लिए उस में लिल्यात प्लस माइनस अपन ऐस मैनस ब्राबर एफ जसी अपनी देफरेंसेज देफिनेशन ती हमेड आप इस डिफनीश देफिनेशन सी मैंने सदीट अपूं एक समयने सी अपूं एक समयने सी ब्राभर साथाण इस को के लिए इसा करने से लिमिट एक सेंड़ तू सी अपूंस एक से कुछ 될 फ्लिकिट प्लिस मैने सीजिट फॉर लिमेट एक सी यो मैनेellen फ्रेंश कमतुन एकस्सट प्लिस-ब और यहर less X-F-GC X-C तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं इसको F-X-GX इसको simply and F-C-GC X-C यहां नीचे है मारे पास तो यहां से हम इसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंट्स तो यहां से F-X-FC यह नहीं रहेगा sorry fx minus xc plus minus gx रहेगा plus minus gx minus gc तो यहां से यह होगा limit x tends to c fx minus fc upon x minus c plus minus limit x tends to c gx minus gc upon x minus c तो यह हमारे पास क्या था f dash c और यह क्या था g dash c तो f dash c बराबर plus minus sorry f plus minus g differential of x c बराबर f dash c plus minus g dash c यहांनिका हमारे पास जो फोर्मूला है वो आ गया हमारे पास f plus g अगर plus sin हो डेवरेवेटिम निकाल रहा हो तो d of f plus d of g at c पे यहांनि इसो लिख सकते हैं f dash c plus g dash c और अगर इसमें minus का sign हो f minus g c तो यह हमारे पास f dash c minus g dash c simply इस तरह से हो जाएगा है